को जब आप गर्मियों में आप अपने पौधे में डालेंगे तो आपके पौधे की ग्रोथ तो होगी होगी और आपके पौधे को ये गर्मियों में ये खाद एकदम राहत भी देगी। इस खाद को कैसे बनाना है, कैसे अपने पौधे में यूज़ करना है, तो हम ये इस वीडियो में जानेंगे। तो मेरा नाम है Hardik और आपका एक बार फिर से स्वागत है farming with Hardik YouTube channel में। अगर आप अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो इस चैनल को सब्सक्राइब और इस वीडियो को लाइक जोर से कर देना। तो सबसे पहले आपको तीन से चार एलोवेरा के पत्ते ले लेने हैं और उसे अच्छे से धो लेना है और फिर आपको एक कंटेनर लेना है, आपको डिब्बे के ऊपर से काट के भी ले सकते हो। दो से तीन लीटर पानी आराम से आ जाए। और फिर आपको एलोवेरा को बिल्कुल छोटे छोटे टुकड़ों में काट लेना है। मैं आपको एक बार काट के बताता हूँ आपको किस साइज में एलोवेरा लेना है। तो लगभग आपको इस साइज में आपको सबसे पहले तो जो इसका टॉप वाला पार्ट होता है, जो ये भूरा भूरा, उसको हटा देना और फिर इस साइज के बिल्कुल आपको छोटे छोटे टुकड़े इसके ले लेने हैं। इससे होगा क्या, जो हम इसका रस है, जो जेल है, वो पानी में अच्छे से घुल जाएगा और जल्दी भी घुलेगा। तो मैं छोटे छोटे टुकड़े कर लिया हूँ। अब आपको करना क्या है, इसको एक कंटेनर में डाल के उसके अंदर एक लीटर पानी डाल दीजिए और इसे दो दिन के लिए ऐसे ही छोड़ दीजिए। दो दिन के बाद का छोड़ने के बाद में रिजल्ट आप आप देख सकते हैं, दो दिन छोड़ने के बाद का रिजल्ट है और जो हमारा पानी का कलर है वो अब बिल्कुल भी बदल चुका है। आप देख सकते हैं, आपको भी काफ़ी अंतर दिख रहा होगा। तो अब सबसे पहले तो आपको जो एलोवेरा है इनको छान लेना है, छानने की मदद से अच्छे से एक बार। और फिर उसके बाद जो हमें हमारा एक लीटर fertilizer मिला है उसे आप एक दूसरे कंटेनर में निकाल लीजिए और फिर हमें इसे डाइल्यूट करना पड़ेगा। तो डाइल्यूट करने के लिए आपको जो एक लीटर fertilizer है उसके अंदर उसका एक लीटर पानी और मिला देना है, यानी एक लीटर fertilizer और फिर उसके अंदर एक लीटर नॉर्मल पानी, जिससे वो खाद हल्की हो जाए और हमारे पौधे उसे अच्छे से ले पाए। तो अब जो आपका जो वेस्ट एलोवेरा बचा है उसे आपको फेंकना नहीं है। उसका आपको करना क्या है, उसे दोबारा पानी में एक लीटर पानी डाल दीजिए उसके अंदर और उसे दोबारा भिगो के छोड़ दीजिए लगभग चार से पाँच दिन के लिए, क्योंकि इसके अंदर काफ़ी सारे एलोवेरा के पोषक तत्व अभी भी बचे हैं। तो आप इसलिए इसे बर्बाद ना करें और इसे वापस चार दिन के लिए भिगो दीजिए। और जब हमारी खाद बन के तैयार हुई है, आप इसे सभी प्रकार के पौधों में को दे सकते हैं महीने में एक बार। ये आपके पौधे की ग्रोथ भी शानदार कर देगी और जो आपके पौधे की मिट्टी है उसे ठंडक भी देगी। और जो नर्सरी से लाया प्लांट होता है वो जल जाता है, तो आप उसे दस दिन के अंदर ये दे।